Hello friends, Java language सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं हमारा lecture 39 जिसमें हम पढ़ेंगे thread states in Java हमने इससे पहले के वीडियो में threads के बारे में पढ़ा है, thread क्या होती है और thread को कैसे कैसे implement किया जा सकता है इसके बारे में हमने पढ़ा भी है और programs भी बना के देखें, यदि आपने वो नहीं देखा है तो पहले मैं चाहूँगा कि आप उन वीडियो को ज़रूर देख लीजे जो इसी channel पे रखे हुए यहाँ पर हम discuss करने वाले हैं thread की क्या-क्या states होती है यानि एक thread जब हम बनाते हैं तब से लेकर उस thread के खतम होने तक thread किन-किन states से होके गुजरता है यानि thread की lifetime में उसके कितने पढ़ाव हैं कितनी states है तो thread की 4 states होती हैं new thread, runnable, not runnable and dead state तो पहले तो हम concept बनाते हैं कि यह 4 states होती क्या है हम जानते हैं कि हमारे प्रोग्राम को runn होने के लिए processor की ज़रूरत पड़ेगी तो मान लीजिए यह है processor ठीक है इसको processor बोल रहा है operating system का काम है बहुत सारे programs में से हमारे program को भी process करवाना तो let's say यह हमारा program ठीक है और भी programs होंगे तो operating system के पास तो ऐसे बहुत सारे programs है let's say this is program 1, this is program 2 and so on operating system का काम क्या है processor को हमारे program से connect करना ऐसे हर program को बारी बारी से operating system प्रोसेसर के साथ connect करेगा ताकि processor उस program की instructions को execute कर सके अब ही हम बात करते हैं हमारे program की जो की let's say P1 है हमारे program में हमने बहुत सारा code लिखा हुआ है और हमने बनाई है threads तो ये एक code है, इस पर हमने बनाई ये thread, इस तरीके से हमने काफी सारा code बनाया है, जिसमें अलग-अलग threads बनाई है जब हमने thread बना दी, तो इत समय, इसको हम बोलते हैं, thread 1, T1, इसको हमने बोल दिया T2, इसको बोल दिया T3, तो तीन threads अब T1 जो है, अब चार states के बन बात कर रहे हैं, कौन-कौन सी चार states है, तो अब ये पर P2 को हटा जेता हूं यहां से ये P2 को हटा दिया, तब हमारे पास जगे होगई लिखने के लिए, तो मैं यह कह रहा हूं, कि चार states है, thread की, पहली state यानि new thread state ये पहली state, तो अभी T1, T2, T3, तीनों ही new state में हैं, क्योंकि अभी सिर्फ thread बनी हैं, अभी चलने ही रही हैं, ये पहली state तूसरी state, runnable state कहलाती है, जब हमारा प्रोग्राम execute होगा, ये connect हो जाएगा, और ये तीनों threads, execution के लिए तैयार हैं, यानि अब इनकी बारी हैं, तो ये जो wire है, समझ लीजे, ये connect होगा बारी बारी से तीनों से, तो पहले इससे connect हो गया, फिर इससे connect हो जाएगा, फिर इससे connect हो जाएगा, तो तीनों line में लगे हुए, तो ये T1, T2, T3, ये तीनों किस state में आगए हैं, अभी आगए, runnable state में, T1 भी, T2 भी और T3 भी बारी बारी से ये runn हो रहे हैं, फहले T1 चला, फिर T2 चला, फिर T3 चला, तो बारी बारी से ये चलेगे, अब किसी current से, T2 thread में, एक ऐसा code लिखा था, कि user से कुछ input लेना है, अब input user जब तक करनी देगा, उसके आगे की lines नहीं चलेगे, तो T2 thread जो है, वो थोड़ी देर क के लिए execute होना, उसका रुक जाएगा, क्यों रुक जाएगा, क्योंकि वो user से input के लिए wait कर रहे हैं, तो इस दोरान not runnable state में चले जाएगी T2, T2 अब runnable state में नहीं है, T2 अब not runnable state में है, और वो wait कर रहे हैं कि जैसे ही user input करे, वैसे ही वो भी वापिस से runnable state में आ जा कि बारी आ रही होगी, T1 चला, थोड़ा सा, फिर T3 चला, फिर T1 चला, फिर T3 चला, फिर T1 चला, फिर T1 चला, फिर T2 इसमें participate नहीं कर रहे हैं, आचा, T1 चला, T3 अभी नहीं चला, T1 चला, फिर T3 चला, तो जब T1 या T3 में से कोई एक चल रहे हैं तो दूसरा तो wait कर लेकिन तो भी वो runnable state ही क्यालाईगी क्योंकि या ready to run, वो उस Q में तो हैं जिसमें run हो सकते हैं, लेकिन T2 तो उस Q से बाहर आ गया है, क्योंकि वो not runnable state में चला गया, और जैसे यूजर ने input दिया, वैसे ही T2 फिर से active हो जाएगा, और वापस से चला जाएगा, कहां पर वापस से चला जाएगा runnable state में, यनि कोई thread अपनी lifetime में कई बार runnable state से not runnable state में जाती है, और not runnable state से runnable state में जाती है, तो कुछ input लेने के लिए, T2 runnable state से not runnable में गई थी, लेकिन केवल input लेना ही नहीं, और भी कई तरीके होते हैं, जिससे की runnable state से not runnable state में आ सकत यह thread anyway वो तरीके भी हम देखेंगे चौती state होती है dead state dead state का मतलब होता है जब कोई thread का काम complete हो जाए तो वो thread रुख जाएगे या thread के अंदर जो code लिखा उसमें कोई exception generate हो गई है जिसको handle नहीं किया गया तो भी thread end हो जाएगे या thread को हमने forcefully end करा दिया तो thread एक बार dead state में चली गई तो उसके बाद फिर वो run नहीं हो सकती यानि वो live thread की end हो गई तो पहली state new thread state a thread in the state in this state when the instantiation of thread object creates a new thread मतलब जब आब thread class का object बनाते हो तो वो new thread state कहलाती है अभी thread चल नहीं रही है अभी आपने ना start function कॉल किया कुछ भी कॉल नहीं किया आप इस state में रहते हुए केवल start या stop function को ही कॉल कर सकते हैं बागी किसी function को अगर कॉल करेंगे तो एक checked exception आती है illegal thread state exception इसके बाद है runnable state जैसी आप thread बनाने के बाद start function को कॉल कर लेते हो तो runnable state में आ जाती है thread और बारी बारी से वो run होती जा रही है हो सकता है कि किसी current से वो अब not runnable state में जाए क्या current हो सकते हैं चार का runn हो सकते हैं एक method है sleep thread class का ही एक method है sleep जिसमें हम argument के रूप में देते हैं milliseconds तो उतने milliseconds के लिए thread sleep कर जाती है नहीं सो जाती है तो वो Q से बाहर आ जाती है जिसमें की threads run हो रही है तो यहाँ पर sleep function के call करते ही thread not runnable state में आ गई है और sleep function में जो time आपने mention किया है जब वो time expire होगा तो automatically वो thread वापिस से runnable state में आ जाएगी एक function है suspend suspend function को भी call करके हम किसी thread को forcefully not runnable state में पहुँचा सकते हैं लेकिन यह अब method depreciate हो चुका है यहाँ अब use नहीं होता है इसके बाद एक और function है wait wait function का भी वही काम है कि जब हम wait function को call कर लेते हैं तो thread waiting state में चल जाती है इसका मतलब not runnable state में चली जाती है thread किसी input या output operation को perform करने के लिए भी जैसे कि अब आपने example में देखा था कि कुछ input हो रहा है तो जब तक input हो नहीं जाएगा तो thread not runnable state में आ जाएगी और वापिस runnable state में जा सकती है sleep function के कारण अगर आप not runnable में आये थे जैसी time expire होगा automatically runnable state में आ जाएगी अगर suspend function कॉल किया था तो resume function उसका counterpart है जिसके कारण वापिस से runnable state में आ जाएगे पर ये suspend और resume function दोनों ही अब depreciate करे जा चुके हैं इसलिए इनको हम use नहीं करते हैं अगर आप wait function के कारण not runnable state में लाए थे thread को तो उसका counterpart है notify या notify all जिससे कि हम thread को वापिस से runnable state में output operation perform करने के लिए यदि thread not runnable state में आई थी तो जैसी वो input या output operation perform हो जाता है automatically वापिस से runnable state में आ जाएगे और एक पर thread का का काम complete हो गया उसका run function complete हो गया है तो thread dead state में चल जाती है या फिर आपने forcefully stop function कॉल किया तो भी dead state में चले आती है या फिर कोई exception आती है जो की handle नहीं की जारी है तो वो current भी हो सकता है thread का dead state में जाने का तो ये थी thread की states यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे like करिए यदि आपको लगता है कि इस तरह के वीडियो और भी देखना चाहते है तो आप इस channel को subscribe करिए आप मेरी website www.mysergy.com को जरूर visit करिए क्योंकि यहाँ पर मेरे सभी channels के link है हर channel पर कौन-कौन से videos है उनके link है बहुत organized manner में सारे videos के link वहाँ मिल जाएंगे YouTube में हो सकता है आपको ढूड़ने में दिक्कत जाए लेकिन वहाँ पर आपको easily सारे videos available होंगे आप उन्हें free of cost देख सकते हैं और उस पर regularly मैं नए videos upload करता रहता हूँ उसकी जनकारी भी आपको easily वहाँ मिल जाएगी इसके लावा programming exercise भी है जिससे कि आप programming skill को भी develop कर सकते है यदि आपको लगता है कि ये वीडियो आपके बहुत कामा है तो आप जैसे और भी कई सारे लोग हैं जिनके ये कामा सकता है तो आप एक भलाई का काम ये जरूर करिए कि इस वीडियो को अपने Facebook wall पे शेयर कर दीजे आपके शेयर करने से कई लोग इसको देखेंगे और मेरा मकसद भी यही है कि जादा से जादा लोगों तक इन वीडियो को free of cost प्रोवाइड करना है ताकि knowledge के लिए कोई barrier ना रहे Thank you